थाना दिवस, तहसील दिवस, समाधान दिवस, संपूर समाधान दिवस ये सारे दिवस पर फरियादी अपनी फरियाद लेकर अधिकारियों के सामने निरी हिपराणी की भाती पहुंसते तो हैं लेकिन ही अधिकारी उनकी इन शिकायतों को कितनी गंभीर्था से लेते हैं उसका एक नमूना आज गोंडा में दिखाई दिया संपूर समाधान दिवस के मौके पर एक अजीबो गरीब शिकायती पत्र सोशल मीडिया पर वायरल है जिसको अधिकारीों ने बिना पढ़े ही अग्रिस सरित यानी फॉर्वर्ड कर दिया मामला कर्नल गंज तैसील क्षेतर का है जहां के रहने वाले सुमीत कुमार यादम ने समाधान दिवस के मौके पर पहुँच कर एक शिकायती पत्र अधिकारियों को सौपा फिलहाल शिकायती पत्र गोंडा में चर्चा का विशय बना हुआ है इस शिकायती पत्र में इंद्र देवता के खिलाफ शिकायत की गई है और उनके खिलाफ कारवाई की मांग भी की गई है शिकायत करता द्वारा शिकायती पत्र में कहा गया कि पिछले कई महिनों से बारि अजीब बात ये है कि शिकायती पत्र का समाधान दिवस में बैठे अधिकारियों ने संग्यान लिया और आबश्यक कारवाई के लिए करनल गंश तैस्दीलदार को अग्रिस्तिक भी कर दिया गया है शिकायती पत्र अब सोशल मीडिया पर तेजी से वाइरल हो रहा है सूचने वाली बात ये है कि शिकायती पत्र को पढ़कर हर कोई समझ सकता है कि शिकायत करता द्वारा मजे लेने के लिए ये शिकायत की गई है लेकिन संपूर समाधान में बैठे अधिकारियों को शिकायत का समाधान करना तो दूर की बात है शिकायत पढ़ने का भी समय नहीं है यह सिर्फ खाना पूर्ती के लिए ही आ रहे हैं इस शिकायती पत्र को आगे की कारवाई के लिए अग्रिसरीत करने के बाद अधिकारियों ने अपना मसाग खुदी बनवा लिया और अगर कोई सच में पीडित हो तो ये अधिकारी शिकायत पत्र लेने में ही 100 बार आनाकानी करते हैं और उसको बार बार उलट पलट कर पड़ते हैं लेकिन शिकायती पत्र को देखकर अंदाजा लगाया जा सकता है कि स समधान दिवस पर फरियादियों की समस्याओं को लेकर अधिकारी कितने गंभीर हैं।